नमस्कार दोस्तों, Prayas A True Way Of Learning में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं मीतू सिंह आपके सामने फिर से हाजिर हूँ पूरे जोश के साथ अपने नए वीडियो को लेकर। दोस्तों, तो आज मैं कुछ ऐसी बातें करूँगी जो आपको आश्चर्य में डालने वाली हैं। जैसे हम नीचे कोई दृश्य देखते हैं तो हम उसे फ़ोटो में कैद कर लेते हैं और फिर उन पलों को याद करते हैं। सोचिए, कुछ ऐसी भी दुनिया में चीज़ें हैं जिनको आप अंतरिक्ष से देख सकते हैं। तो बात करेंगे हम ऐसी ही चीज़ों की जो कि हम स्पेस से भी देख सकते हैं। तो हम आज, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है top ten massive things on earth that can be seen from space. तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की बिना कोई वक्त ज़ाया किए हुए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहला नंबर आता है हिमालयाज़ का। हिमालय जो कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी है जिसे अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है। ये सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी भारतीय उपमहाद्वीप को तिब्बती पठार से अलग करती है, जहां माउंट एवरेस्ट स्थित है, जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत है। हिमालय में सैकड़ों पहाड़ हैं जिनकी ऊंचाई 7200 से भी अधिक है। नेक्स्ट टॉप टू में जो है ग्रेट बैरियर रीफ। 1600 मील लंबा ग्रेट बैरियर रीफ सबसे बड़ा मूंगे की चट्टान है। यह संसार की ऐसी जीवित चीज़ है जो अंतरिक्ष से भी दिखाई देती है। ये चट्टान 900 से ज़्यादा द्वीपों को जोड़ता है। ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी भाग में स्थित है। ये यूनेस्को के विश्व के विरासतों के स्थानों की सूची में आता है। ये ऑस्ट्रेलिया के स्कूबा डाइविंग एवं टूरिस्ट प्लेसों में से एक जगह है। ये बात करते हैं टॉप थ्री। तो टॉप थ्री में जो है अमेजन रिवर, 4000 मील लंबी अमेजन नदी और इसकी सहायक नदियां भी अंतरिक्ष से देखी जा सकती हैं। इस चित्र को रियो निग्रो एवं रियो सोलिमोस द्वारा सन 2000 में ली गई थी। अमेजन नदी के दो महत्वपूर्ण इलाके बाढ़ के दौरान बहने लगे थे। ऐसी अवस्था में जाल की रेखाओं की तरह इसे अंतरिक्ष से देखा जा सकता था। इसकी तलहटी में स्थित जंगलों के कारण अंतरिक्ष से इसका रंग जो है गहरा दिखाई देता है। बात करेंगे नंबर फोर की, तो टॉप फोर पे है ग्रैंड, ग्रैंड कैन्यन। अरिजोना में स्थित इस 277 मील लंबी शानदार घाटी के प्रत्येक स्थानों का आनंद लेने के लिए कई दिन लगे, लेकिन अंतरिक्ष यात्रियों को पृथ्वी के ग्रहपथ से, यानी कि पृथ्वी की कक्षा जहां पर पृथ्वी घूर्णन करती घूमती है, सौभाग्य से ये घाटी दिखाई देने लगी थी। ग्रैंड कैन्यन का यह दृश्य नासा से लिया गया था। इस चित्र की मदद से वैज्ञानिकों को जो है इसके ढलान वाले हिस्से के तल का नक्शा बनाने में सहायता मिली। तो चलिए हम नेक्स्ट बात करेंगे टॉप फाइव पर, गैंजेस रिवर डेल्टा। यह डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है डेल्टाओं की रचनाओं में आता है, जो बांग्लादेश के एक भाग बंगाल की खाड़ी से और भारत के पश्चिम बंगाल से इसे देखा जा सकता है। यह 220 मील के क्षेत्र को कवर करता है, जिसे हम पृथ्वी की कक्षा से देख सकते हैं। जब यह नदी खाली हो जाती है तो इसके क्षेत्र के सेडिमेंट्स यानी कि जो इसके तलछट हैं, इसको आसानी से देखा जा सकता है। ये बंगाल टाइगर और दूसरे वन्य जीवों का आवास है। बात करेंगे टॉप सिक्स, तो टॉप सिक्स पर आता है गीज़ा का पिरामिड। प्राचीन विश्व के सात आश्चर्यों में से एक अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष यात्रियों के लिए जो है पृथ्वी की कक्षा से फ़ोटो खींचने का ये एक पसंदीदा स्थान बन गया, जो कि अंतरिक्ष से बहुत ही सुंदर दृश्य इसका दिखाई देता है। नंबर सेवन की बात करेंगे तो टॉप सेवन पर है ग्रीन हाउसेज ऑफ अल्मेरिया, जो कि स्पेन में स्थित है। यह स्पेन के कृषि का दिल है, यानी कि हार्ट ऑफ एग्रीकल्चर, जो चौंसठ हज़ार एकर्स में फैला हुआ है। इस ग्रीन हाउस को दिन में अंतरिक्ष से देखा जा सकता है। यह चित्र 2004 में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन द्वारा खींचा गया था। यह पृथ्वी के पर्यवेक्षण द्वारा ली गई थी। हर साल कुछ टन सब्जियां और फलों का उत्पादन यहाँ होता है, जिसका यूरोप के कई भागों में निर्यात यानी कि एक्सपोर्ट किया जाता है। यह स्पेन के आर्थिक संबंधी आश्चर्य यानी कि जो इकोनॉमिकल है रिलेटेड आश्चर्य हैं, उनमें से एक है। देश का सबसे अच्छा टूरिस्ट डेस्टिनेशन इससे ये प्लेस बन जाता है। चलिए टॉप एट में है फिटोप्लैंक्टन ब्लूम्स। सबसे पहले हम इसके अर्थ को समझ लेते हैं कि फिटोप्लैंक्टन ब्लूम्स क्या होता है। इसका मतलब होता है प्लवक। प्लवक ऐसी चीज़ें होती हैं, असंख्य सूक्ष्म पौधे जिसको हम गिन नहीं सकते और जो जलधाराओं में प्रवाहित होते रहते हैं। इससे सतह का रंग जो है बदल जाता है, इसे ही हम फिटोप्लैंक्टन ब्लूम्स कहते हैं। ये महासागरों की घटनाओं में से एक है, इसे अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है। इस चित्र को नासा के उपग्रहों टेरा और एक्वा द्वारा लिया गया था। फिटोप्लैंक्टन ब्लूम्स महासागर के गर्म पानी में बनने लगा, जो अंतरिक्ष से एक भंवर के समान दिखाई पड़ता है। ये छोटे से लेकर बड़े वेल समुद्री जीवों का भोजन बन जाता है। यह कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन बनाने में मुख्य भूमिका निभाता है। चलिए टॉप नाइन की बात करेंगे तो टॉप नाइन पर है पाम आइलैंड दुबई। विश्व के कई द्वीपों के साथ पाम आइलैंड को अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है। विश्व के सबसे बड़े कृत्रिम द्वीप के होने की घटना में इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। वास्तव में इस द्वीप में दो कृत्रिम द्वीप समाये हुए हैं। आकार में पाम ट्री की तरह दिखाई पड़ते हैं, इसीलिए शायद इसका नाम पाम ट्री, पाम द्वीप पड़ा, पाम आइलैंड, जो कि लगभग एक लाख क्यूबिक मीटर में है।
नंबर टेन यानी टॉप टेन हमारा लास्ट है, सिटीज़ एट नाइट, यानी कि कुछ शहर रात में जो है अंतरिक्ष से भी दिखाई पड़ते हैं, इतनी जगमगाहट होती है वहाँ। सभी अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष से महाद्वीपों के आकार को देखकर उसका नाम बता सकते हैं, लेकिन जो प्रबुद्ध शहर हैं उनका अंतरिक्ष से भी अवलोकन बड़ा ही भव्य होता है। यूनाइटेड स्टेट्स, यूरोप और भारत मुख्य रूप से अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा चिन्हित होती है, जहां विशाल क्षेत्र की भूमि रात में जगमगा जगमगा उठती है। दोस्तों, इसी के साथ ही हमारा ये वीडियो यहाँ समाप्त होता है। उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और हर बार की तरह आप इस वीडियो को प्यार देंगे, लाइक करेंगे, शेयर और सब्सक्राइब भी करेंगे। तो दोस्तों, मेरे वीडियो को देखते रहिए, बने रहिए मेरे चैनल पर और मेरे नेक्स्ट वीडियो का करिएगा इंतज़ार। मैं फिर से आऊँगी एक बार अपनी वीडियो के साथ। मैं लेती हूँ विदा, धन्यवाद।